मैडम मेरे पास एक जबर्दस्ताइड है ये जो है गलीसरीन है गलीसरीन तो बून जजबातों के ये तो बून आखों में डाल दोगे न तो ऐसे आसु बहेंगे कि रोके रुक नहीं सकते तो बून माफी के ये बून आखों में डालो और मैडम सर से माफी मागो आपके आसूओं के सहलाब में मैडम सर बह जाएगी फिर माफी क्या चीज है आपको ऐसे चोड़ी पोस्त दे दी तक जबर दिखाओ क्या ही एक लिए तो बून जजबातों के खीक है, बिल्ले, तुम्हारा आइडिया ट्राइ करते हैं. हाँ, करो. जय हिन मैनमसुण. जय हिन, जय हिन. करिशमा सिंग, क्या हो आपको आप एतनी उदास कीव है? नहीं, कुछ नहीं. मैनमसर, बिल्ले हट. मैनमसर, ये आपसे माफिय मांगना चाहती है. इसनी दुखी है, इसलिए आ जाई है. अच्छा, ठीक है, आइए, केबन में बटकी बात करते हैं. All the best, all the best. मादम, दो बुद, दो बुद, जजबातों के? हाँ, हाँ, दो बुद. जी, कारिष्मा सिंग, आप कहिए. हमें माफ करतीचे, मादम सर, आप हम, हम बहुत शर्मिंदा है, हम शर्मिंदीगी से भर गए हैं, हमें माफ करतीचे. सच में? हाँ, सच में, मैडम सर, हम अपना शकल नहीं देख पाते हैं आइने में, हम इतना शर्म हंदिकी से भर गए हमें, प्लीज माफ कर दीजे आप मैडम सर, प्लीज क्या हुआ मैडम सर? नहीं, हम हमें बहुत खुशी हुई है जानकर कि आपको सच में अपनी किये का पच्तावा हो रहा है लेकिन सच कहें तो हमें इस बार आपकी बात पर पूरी तरीके से यकीन नहीं हो रहा है हाँ यखिन नहीं मैडम से हम आपको कैसे यखिन दिलाए कि हम सच मुझ बहु शर्मिन्दा है आप आप रो रही हैं करश मसें आप आप सच में रो रही है मैडम से यह यह मारे पश्चत आप क्यास हुआ मैडम से बहुत बड़ा गंती है अच प्लीज माफ कर दीजे ठीके ठीके प्लीज प्लीज रिलाक्स आप आप इस रहा से रोना बंद कीजे हम हम ही तो यकीन नहीं हो रहा है उपर से इतनी सक्त और इतनी कड़क दिखने वाली हमारी करिश्मा से अंदर से इतनी एमोशनल है देखे हम मानते हैं कि आपको अपने के का पच्तावा हो रहा है इसलिए आप गिल्टी फील कर रही है लेकिन उसमें इतना ज्यादा परिशान होने वाली कोई बात नहीं है इस रहता है इस तरह से रोना आपको बिल्कुल भी सूटने ही करता रर्षमा से इंग ठीक है हम आपको माफ करते हैं ठीक है ठीक है हमने आपको माफ कर दिया, रिला एक्सब रोना बंद रही, okay? गुड़, गुड़ अमा यह आसु रूख क्यो नहीं रहे? कारे, गलिसरीन दिया है कि जहर दिया, इतना आसु बह रहा है? यह अशको गलिसरी नहीं बोलते है लेकिन मैंने कहा था दूबून, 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 दूधकन डाले है क्या हुआ, अरे हमने अब को माफ करतू दिया, अब तो रोना बंद कीजिये, रुखिए खुद को नहीं रुखेंगे माडम सर, दोस जाता हो गया, क्या? कई दुखी का डूस ब्ञादा हो गया तहाँ माडम सर तो अब खुषी का डूस हो गया बच्पन की समझ्सा हमारी रही है एक हम जब बहुत खुछ हो जाते हैं ना माडम सर तो हमारा यह पाइप्लाइन फट जाता है और पिर ऐसे ही बैखने लगता है माडम सर अंए आप तै अहां है? कहां है? SHO मैडम कहा है? हाँ, आप बताएगे क्या प्रॉब्लम मैं आपको? आप? मैं अनु ना था? और ये मेरे पाती दिराज आप जानती है मैडम सर? पता नहीं, आप आएगे प्लीज बैठिये, बैठिये जी, तो आपके हस्बन को क्या हुआ? अरे तो ऐसे हो गए ना, मीनु के ससनाल से लौटे तब से मीनु पेटी, मीनु, मिनाक्षी मैडम सर को बता रही है कि याद दिलवा रही है समझ नहीं आ रहा उसके ससनाल गए थे ना, उससे मिलने के लिए जब लौटे तो ऐसे पत्थर जैसे बन गए क्यों? एक गिलार दहेज भी लेया क्या? क्या? पानी मांग रहे है अरे मैं भी ऐसे शौक्त हुई थी ये नहीं के सस्राल से वापस आये थे तभी इन्होंने मुझसे कहा था कि एक बकेट भर के दहेज बात्रूम में रग दो ऐसे हो गया ना इनका हाल मीनु के सस्राल से लोटे ना तब से बहुत चक्के से और आखे फाड फाड के बस गोबते रहते इमकर मुझसे एक वर्ड भी निकलता है फिर वो तो अच्छी बात है लेकिन जब भी बोलते हैं उसे दहेज ही बोलते हैं पता नहीं मीनु के सस्राल वालो ने इस बार दहेज में क्या मांग लिया इने तो सदमा बढ़ गया है हम इसका मतलब आपके बेटी के सस्राल वाले आपसे दहेज मांग रहे हैं हम और नहीं तो क्या इने के आपने खुद के दहेज का सद्मा वेठा है? आप इतने यकीन से कैसे कह सकती हैं कि दहेज की वज़े से इनकी हालत ऐसे हुई है कि आपकी बेटी के ससुराल वालों ने कभी किसी चीज की मांग की, किसी चीज के लिए फोर्स किया? नहीं ना मैडम. उन्हों ने अपसी किसी चीज की मांग नहीं की, फोर्स नहीं किया, ना देने पर बेटी को परिशान नहीं किया, तो फिर हम किस बेसिस पर इसे दहेज का केस बनाएं? अरे, उसके ससुराल वाले तो ऐसे है ना, बड़े चालाक है, उनको पता है ना कि आजकल दहेज लेना और देना कानूनी अपराद है, तो ऐसे डायरेक्ट थोड़ी ना मांगते है वो, वो तो बहाने बहाने से घुमा घुमा के पीरा पीरा के ऐसे मांगते है, कि हमें तो हम दहित देते जा रहें, देते जा रहें, और लेते जा रहें, और पता तो हमें तब चलता है कि जब हम कंगाल होके सड़क पर आ जाते हैं हम आपकी बात समझ रहें लेकिन इन बातों की बिना पर हम कोई केस रेजिस्टर नहीं कर सकते क्यों? अच्छ! कर और जा के तर रहा हूं क्या? नहीं, मतलब पूरी बात सुन कर ही हम कुछ कर सकते हैं अल, पूरी बात तो आप जानती है ना? बताया ना मैंने अभी? मतलब… हो सकता है कि ये सिर्फ एक दर्फा सच हो यह सिर्फ आपका नजरिया हो सकता है कि पूरा सच कुछ और हो देखिये, हम सच की अच्छे से जांच पड़ताल करेंगे और अगर हमें लगा कि ऐसा कुछ है तो हम उनके खिलाफ सक से सक कारेवाही करेंगे, ठीके? लेकिन तब तक के लिए आप प्लीज अपना फोन नंबर और अड्रस पुषपाजी को दे दीजे आएए अरे अड्रस तो वही है ना? वहीवी दो बता देशिका, आएए मंदिर के तीछ ओगा है आप कहां जा रही है? वर्दी लिने, माड़म सेर अपने माफ कर दिया ना मैं? हमने आपको सिर्फ माफ किया anthrop perspective को दॉह नहीं का और वैसे भी आप जहां जा रही हैं वहां आपको वर्दी की जरुद बिलको नहीं पड़ेगी नहीं पड़ेगी? मतलब हम कहां जा रहे हैं? पदनाम भाई! क्या है बे? क्या हैंसम लग रहे हु यार! अरे वह तो मैं बच्पन से हूँ! कोई शक! ये चल लिकल! चाँचाँचाँचाँचाँचाँ और सुनों यार! इकाम था हजार रुपे दो गए है को बात में देता हूँ! क्या है? मा कशांचाँ मैं हजार रुपे के साथ जमाने पहले शेरपी लियाता है तबसे माज खुद देखाने माज देखने कर तड़ा पुरा हूँ मैं यह मर पास 1000 रुपए बद्दान बाई, 1000 रुपए देदो यार कल देता हूनों यह तो ठोड़ी होता है अपाइ धन्दा मंदा चर्णा 1000 रुपए खाई देता सौ का गल्ला नी हो रहा है तो कौन देगा हमें उधार सब तो हमारा करेक्टर जानते हैं पाइचा देते नहीं किछी को एक मैं बिल्लू से लेता हूँ क्या बात क्या बात क्या बात अरे बहुत अच्छा जोग बाला तूने वाह अरे बिल्लू तुझे 1000 रुपए देगा इंपोसिब इंपोसिए जो जा लेकिन डिंपल बाभी को चट्टे है ओना है कि यहलो बाभी जी कोचे ले भूल गे mar plus है है हेलो बाभी जी बिलू जी कैसे है आओ हम तो ठीक है और आप कैसी है भाविती? लेकिन हम तो बिल्कुली फिट एंड फाइन नहीं है बिल्लु जी हम बहुत दुविदा में इसलिए हमें आपका याद आया है कहने बिल्लु जी हमको जरा देख दू हजार रुपेर चहिए था अन्य हमको तीन हजार रुपेर ते ही अथा तो हमें तो अपना और कोई खास नजर आया है तो इसलिए हम आपका पहूल के तीन हजार? तीन हजार? भाविजी, भाविजी आपने हमें याद किया और हम हाजिर है भाविजी, बदनाम भाई नहीं दिख रहे हैं वैसे तो उस इनसान को दुन्या में ही नहीं दिखना चाहिए पर फिलाल कहा है वह कवनों काम से बाहर गए हुए हैं, अभी आते होंगे भाविजी जब से आपको देखा है ना हम काम से गए है पैसे लाए हैं लाए है, लाए है भाविजी आपने काहा है और हम ना करें ऐसे खोई नहीं सकता हम पैसे लाए है लेकिन एक दिक्कत है पैसे सिर्फ 2,999 है एक रुपया आज़स कर लीजे भाविजी प्लीज पैसे बात कर रहा हम हमार ले तो नहीं कुछ कियों में कुर्पया अडिज़स कर पाएंगे कर देंगे चलिए नहीं अच्छा बाइटे हम आप पिले चाह बने कलापे बैठिये नहीं पैठिये नहीं अगली बार नहीं सुनोगे ना तो डंडा मारेंगे समझ गए तुम नहीं डंडा मारके नहीं ऐसे भी आप बुला सकते हमें बूलिये क्या काम हैं हमसे हमको तुमसे ये काम है कि अभी जो केस आयना दहेजवला हमको उनके घर पर जाना उनका रिष्टदार बनके जाच पड़ताल करना है अच्छे से उनकी समस्या कर जड़ तक पता लगाना है समझ रहो बात को समझ गए ना हाँ हाँ समझ गए बिल्कुल समझ गए हाँ किल्कुल समझ गए ने क्या हो गया संतोष? क्या हो गया? तुम क्यों मूह लटका के खड़ी हो? जब से देख रहे हैं तुम्हारा दोनों सुई एक ही जगा है चेहरे का क्या हो गया? वो अब हमारा थाना कॉंपटिशन जीतने का तो कोई चांस है नहीं, अब तो हारना कंफर्म है या वो तो छोड़ी दूर का? का का का? नहीं मतलब अब आपने ड्यूटी जॉइन कर ली है इन्वेस्टिकेशन करने जा रही हैं और अगर वाके यह मामला दहेच का निकला तो केस फाइल होंगी एक केस फाइल होगी तो और भी केसिस आएंगे और फिर तो हारना ताय है ना संतु ऐसा तुम्हें किस ने कहा कि हमने ड्यूटी जॉइन कर लिया तो यहां पे F.I.R. आएगा हमने ड्यूटी जॉइन ही इसलिए किया है ताकि F.I.R. थाने में ना आए देखो भाई या, ऐसा है कि वरदी से दूर रहकर Manav Sir से दूर रहकर Manav Sir के इमाग में किया चलना है वो क्या सोच रहे है हम पता नहीं लगा सकते कि इसीलिये हम ठाना में रहें के Manav Sir के आसपास रहें BE ताकि हमें समझ होना है कि उनके देमाग में क्या चला और फिर हम अपने तरीका से अपना ड्यूटी कर सके समझ रहो बात को यह प्लान है इसले तुम संतू बिल्कुल निश्चिंत हो जाओ स्माइल वापिस आना चीए तुमारे चेहरे पे जब तक हमारा थाना प्रतियोगित निकले तो क्या उनको हम ऐसे ही जाने देंगे पुष्पा जी हमारा सबसे पहले दाइतविना हमारी ड्यूटी के लिए हमारी वर्दी के लिए बाकी सब बात में इसले जिस शिदद से आज तक हम अपनी ड्यूटी निभाते हाएं आगे भी उसी शिदद से निभाएंगे बे गुनाथ पर आच नहीं आने देंगे और गुनेगार को ना हम छोड़ेंगे इसलिए अगर ये मामना दहेच का निकला ना पुष्पा जी तो हम महिया कसम खाकर कहते हम किसी को नहीं छोड़ेंगे इंसाफ होगा इंसाफ हम करेंगे लेकिन पिना रिपोर्ट का इंसाफ और मिंसाफ नमस्ते नमस्ते जी नमस्ते आपलो ची आपने नहीं पहचान नहीं? नहीं हो दवस्ति एमाली पोट लगा गी अल्बम में संधी जी नहीं पाई चला देखिये भाई साब थोड़े है वरना लाइन लगा देते हैं अलबमों की साब साब बते ही आप लोग है कौन जी मैं रिमा मीना के मामा की लड़की और ये मेरे हस्बेंट प्यारे हैं प्यारे हैं संधी जी मेनु ने तो बताई थी ओ अरुपित के साथ चिनला जाने से पहले कि आप लोग लखनू आने वाले हैं बोला था दो दिन रुकेंगे आप अमारे यहां ताइम थोड़े है वरना लाइन लगा देते हैं आपको रिसीब करके लेके आने वाले की आप लोग बाहर क्यों गड़े हैं आप तो हमारे अपने हैं आई आई अंदर आई केतकी देखो कौन आये यह है अमारा छोटा सा घर अरे मैं तो बताना ही भूल गया की मैं कौन हूँ मैं Sanjay, Harpita के पापा कहां रख दी अभी तो हाथ में ही थी कहां रख दी मिल नहीं रही है अरे भाग्यवान, जो नहीं मिल रही उसे छोड़ो जो मिल गई है उनसे तो मिलो हमारी बहू मीनू के परिवार बाले हैं उनके घर से आये हाँ मैं मैं रीमा हाँ यह मेरे हस्बन तैरे जी बड़े प्यारे है और यह जो रीमा है यह मीनू के मामा की बेटी है हाँ अच्या घर ढूले में कोई पारेशानी नहीं हुए ना? तकलिव कीज़ बाद की यहां से यहां तो आया था अमीनवाद से ओटली, दो मिमले सर सीधर एक मिल एक मिल एक मिल मीनू तो कह रही थी की आप स्टेशन से सीधा यहां आएंगी लखनू पहली वारा रहे है क्या? हाँ हाँ स्टेशन से ही तो आना था लेकिन यह प्यारे बीना इनके ना फ्रेंड रहते हैं अब प्यारे की बात हम टालते नहीं है तो पहले फ्रेंड के घर गए अमीनाबाद में फिर वाया अमीनाबाद होते हुए ऐसे हम आ रहे हैं अच्छा आप कुछ ढून रही है? हाँ कुछ तो ढून रहे थे पर्याद नहीं आ रही है उम्र हो गई है ना बेटा इसलिए आदास्त थोड़ी कमजूर हो गई है अच्छा बेटा आप लोग खड़े क्यों है बैठ चाईए हाँ हाँ बैठते बैठते बैठ पत्ती जी पहले आप बिठी जी प्यारे प्यारे क्या हुआ एक मिल्ट जी प्यारे क्या आरे याद आगया याद आगया शूई ढूड रही थी बुजी जल्दी आद आगय जी हाँ बेटा जब चुबती है तब ही याद आती है और कुछ भूली तो नहीं बैठनी से पहले बतादी जी यह नहीं बैठा बस एक ही थी बैठ चाहो अब क्या कहें इनका इनका तो रोज का है यहीं बैठके शिलती रहती है और यहीं यह सुई जो है यह भूल जाती है छोड़ देती है वहीं पर अब बेचारी हमारी बहु मीनू की क्या गलती है बताएए यहीं बैठ जाती है चूप जाती है उसे कितने तकलीब होती है क्या है न बैठा अगर यह सोफे सारे सफेद रंगे होता न तो कोई परेशानी नहीं होती लेकिन अब भाई टाइब थोड़ा है वनना अब लाइन लगा देते सफेद सोफो की अच्छा अच्छा अब अपनी बच्ची पर पहला हक तो अपने माबाब काई होता है न है कि नहीं भाई साब नहीं नहीं सही कह रहे है देखा यह भी कह रहा है हम सही कह रहे है जहिन सर जहिन कैसी आप हम ठीक है सर आप आप दुरे तो अम भी नहीं है बस हालात कभी-कभी हमें पुरा बना देते हैं शमा चाहते हैं आपको प्रत किशा कपड़ी वो क्या है कि अंदर आईजी साब की एक ज़रूरी मीटिंग चल रही है नो प्राब्लम सर आउंडर्स्टाइब आईए थोड़ा आगे चल के बात करते हैं आईए चीक है क्या वा सर असीन जी आपके लिए एक बुरी खबर है अच्छा जिन्देगी में आप तो इतनी बुरी खबरे सुन लिये से और कि कोई भी खबर उतनी बुरी नहीं लगते बताईए इस बार आप कौन सी बुरी खबर देना चाहते हैं हमने आईजी साब को ये जिक्र करते हुए सुना कि अगर आपका थाना बेस्त थाना प्रतियोगीता नहीं जीत पाता है तो आपका थाना बन करने की सोच रहे हैं क्योंकि उनका ये मानना है कि प्रतियोगीता का परिनाम ही इस बात को सित कर देता है कि इस शहर को आपके थाने की अवश्रकता है या नहीं यह पुलिस डपार्टमेंट हमारे थाने की पीछे ही क्यों पड़ा रहता है हर वक्त? अब, एनिवेज सर, आप क्या सोच रहे हैं? वही जो आप सोच रही हैं, आपका थाना हरकिस बंद नहीं होना चाहिए हमसे बहतर और कौन जानता होगा कि यह शेहर को आपके थाने की कितनी आवश्यक्ता है इसलिए हम चाहते हैं कि आपका थाना यह प्रतियोगीता जीत जाए और यूही पूरी निष्ठा के साथ अपना फर्स ने बाता रहे शायद इसलिए यह कॉंट्फिरेंशल बात हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं आप अपने ही सिद्धानतों के खिलाब जा रहे हैं से आमें तो लगा था कि आपके लिए अपने फर्स से उपर कुछ भी नहीं अब भी नहीं है असिना मलिक हम आपके साथ यह कॉंट्फिरेंशल बात इसलिए शेयर कर रहे हैं क्योंकि हम नहीं चाहते कि आपका थाना बंदो क्योंकि हम अच्छी तरह से जानते हैं कि एक आम शेहरी की कितनी सारी उमीदे आपके थाने के साथ जुड़िये इनसाफ के लिए लोगों की नजरें आपके थानी की तरफ होती है क्योंकि उन्हें पूरा विश्वास है कि उन्हें कहीं इनसाफ मिले या ना मिले आपके थाने में ज़रूर मिलेगा कोई सुने या ना सुने उनकी आवाज आपके थाने में ज़रूर सुनी चाहेगी कोई दे या ना दे आपका थाना सच का साथ ज़रूर देगा इसलिए एक कॉंफिरेंशल बात हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं क्योंकि ऐसा करके हम आपकी नहीं समाज की सेवा कर रहे हैं अच्छा लगा हमें ये जानकर सर कि आप हमारे महिला पुलिस थाने की इतनी वैल्यू करते हैं हमारे डेडिकेशन को हमारे इंटेंशन को इतने अच्छे से समझते हैं लेकिन अनफॉर्चनेटली सर आज के जमाने में प्रोडक्ट से जादा एड्ज बिखते हैं तो ऐसे मैं हमारे थाने की इमानदारी को कोई कैसे समझेगा और वैसे भी हम चाहें भी तब भी ये कॉम्पिटिशन जीतना हमारे लिए बहत मुश्किल है सर क्यूंकि बाकी पुलिस थाने इस कॉम्पिटिशन को जीतने के लिए किसी भी हद तक जाने को तयार है आप अच्छे से जानते हैं कि इस कॉम्पिटिशन में हिस्सा लेने के लिए ओफिशल क्राइम ग्राफ लो होना चाहिए इसलिए कुछ पुलिस थानों ने रिपोर्ट लिखना ही बंद कर दिया है जब रिपोर्ट ही नहीं लिखेंगे तो क्राइम ग्राफ तो अपने आप ही लो हो जाएगा ना और आप अच्छे से जानते हैं सर कि इस तरह के पैंतरे हमारा महिला पुलिस थाना कभी नहीं अपनाएगा इसलिए हो सकता है कि ये कॉम्पिटिशन हम जीत ना पाएं फिर भी आपने हमारे लिए इतना कंसर्न दिखाया उसके लिए बहुत-बहुत शुक्री जैहन सान जैहन कि अबूप्द तरह सर विद्यों तरह से जोंकि पर उच्साइज सूप्राइब गया उपनाएगा इसलिए हमारे इसलिए हमारे विद्यों और सुप्राइब अन्यू थानुटिए